तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का एपल मैक मिनी का टियर डाउन सबसे पहले हम चेक करेंगे इसके फिजिकल पोर्ट्स फ्रंट साड में हमें मिल जाता है एक पावर LED इंडिकेटर और बैक साड में है इसके सारे I.O. पोर्ट्स सबसे पहले है पावर अन उफ स्विच्च यहाँ पर है पावर केबल करिक्टर यह है 10 गीगाबिट का 845 एथरनेट पोर्ट और यहाँ पर हमें मिल जाता है चार थंडर बोल 3 पोर्ट्स एट 40 Gbps यह है HDMI 2.0 पोर्ट सपोर्टिंग 4K at 60 Hz यहाँ पर है दो USB 3.0 पोर्ट्स एट 5 Gbps जिसके नीचे हमें मिल जाता है एक 3.5 mm हेटफोन जैक और यहाँ पर है वेंटिलेशन ग्रिल जो होट एर को भार की तरफ ब्लो करता है और यह है इसका रिमुवेबल बॉटम पैनल जिस पर Mac में नी लिखा हुआ है तो आयो शुरू करते हैं इसका डिस्मेंट लिंग सबसे पहले हमें इसका बॉटम पैनल निकालना होगा जिसके लिए हम यूज करेंगे एक नालोन स्टिक नालोन स्टिक को स्लाइट करना है गैप में जिससे बॉटम पैनल इजी भार निकल जाएगा यहाँ पर हमें मिल जाता है एंटेना प्लेट जिससे निकालने के लिए हम यूज करेंगे टॉक्स T6 Security Screwdriver इस लोकेशन पर है इसका इंटेना केबल जो एक T6 Screw से Secured है हमें इंटेना प्लेट को स्लाइड करके इसका इंटेना पिन और Screw को निकालना है यह इंटेना प्लेट इसली भाहर आ चुका है अभी हम निकालेंगे इसका Fan Model जिसके लिए हमें 4 T6 Screws निकालना होगा Fan Model को नीचे इसका Connector है तो हमें ध्यान से Fan को Lift करना है और Connector को Disconnect करना है यहां पर है इसका Front LED Connector और यहां है Power Supply Connector Front LED connector को Nylon Stick से उपर की तरफ पुल करके disconnect करना है और Power Supply connector को धीरेश से उपर की तरफ लिफ्ट करके disconnect करना है अभी हमें Logic Board से दो Torx T10 screws निकानना है इसका Logic Board निकानने के लिए हमें इससे भार की तरफ पुल करना है जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हो इसका Logic Board भाहर आ चुका है इससे हम थोड़ी दिर में discuss करेंगे अभी हम निकालेंगे इसके आखरी component जो है इसका Power Supply Unit सबसे पहले हमें इसका Metal Pin निकालना है और Power Connector को 90 degree turn करना है Power Supply निकालने के लिए हम इस पर से तीन Torx T6 screws निकालना है और इसे भाहर की तरफ पुल करना है यह Power Supply Unit भाहर आ चुका है जो 150 Watts का है तो हमारे पास रहे गया है सिर्फ यह Space Gray Color का High Quality Empty Shell जिसकी Build Quality काफ़े जबर्दस्त है with Precision Cuttings अभी हम चेक कर लेते हैं इसका Motherboard जिसे Logic Board भी कहा जाता है काफ़े अच्छी Build Quality है सबसे पहले हम चेक कर लेते हैं इसका Ram Slots Ram Slot एक High Quality Metal Case से Secure किया हुआ हुआ है इस Metal Case को निकालने के लिए हमें 4 Tox T6 Screws निकालना होगा और इस Case को हमें उपर की तरफ Slide करके निकाल देना है और यहाँ पर है Ram Notches जो 2 Rubber Gaskets से Secure किया हुआ है जिसे हम Pull करके निकाल लेंगे और Notches को Sideways Pull करके दोनों Ram Sticks निकाल लेंगे जिसमें हम सिंगल 16GB Ram Stick इंस्टॉल करके इसे टोटल 32GB तक अबरेट कर सकते हैं जिससे इसका Performance काफी बेटर हो जाएगा अभी हम चेक कर लेते हैं इसका Motherboard यह है Processor Heatsink Assembly जिसके नीचे है Intel Processor यहाँ पर है T2 Security Chipset यह है Power Supply Connector यहाँ पर है Flash Storage Chipsets यहाँ पर है CMOS Battery यह है Apple का PMIC यहाँ पर है Heatsink Fins जिसके नीचे है Thunderbolt 3 और Ethernet Controller यहाँ पर है Speaker Module जिसके नीचे है Soldered AirPod Card Logic Board को Flip कर लेते हैं यहाँ पर है DisplayPort 1.4 to HDMI 2.0 Converter यह है Soldered Bluetooth Wi-Fi Chipset यहाँ पर है InterSail Power Management IC यह है Metal Plates जो Processor Heatsink को Secure किया हुआ है और यहाँ पर है Audio Chipset और यहाँ पर है सारे Back Panel Ports जो Mother Board से Connected है तो यह था हमारा आज का Complete Teardown of Mac Mini System अभी हम इसे Reassemble कर लेते हैं Fast Forward करके ाँ पर्फथर मुलब से झाल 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 झाल